Hi guys, welcome back to my channel. मेरे पास है दो iPhone 12। मैं आपको बताऊंगा iPhone 12 को अगर आपने iOS 17 के ऊपर अपडेट कर लिया है तो आपको कौन से नए चेंजेस देखने को मिलेंगे, कौन से ऐसे खास फीचर्स हैं। सो स्पेशली मैंने काफ़ी सारी वीडियोस iPhone 12 और आईफोन के लिए बना दी हैं नए फीचर्स के लिए। अगर आपको वो फुल वीडियोस चेकआउट करनी है तो आप कर सकते हो मेरे चैनल के ऊपर विजिट करके। आज मैं आपको 5 चेंजेस बताऊंगा जो कि आईफोन में नए फीचर्स और चेंजेस आए हैं जो कि आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाले हैं आपकी डेली यूजेज में। सो आप देख सकते हो मेरे पास है दो iPhone 12, एक है ब्लू एक है ब्लैक। दोनों ही मैंने iOS 16 पर अपडेट किए हैं। सो शुरू करते हैं दोनों ही फ़ोन से। सो, जैसे कि गाइज़ आप चेकआउट कर सकते हो, जस्ट होल्ड ऑन, मैं शुरुआत से आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि आपने काफ़ी बार आप देखा है कि आपका जो आईफोन है कि जो पुराने कॉल लॉग्स रहते हैं आपके आईफोन के पुराने कॉल लॉग्स, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने आईफोन को कॉल लॉग्स में जब आप कॉल्स करते हो तो आप देख सक देख सकते हो कि पुरानी जो हमारी कॉल्स रहती हैं वो क्लियर हो जाती हैं, वन वीक की एटलीस्ट रहती हैं। सो, अब जो है हमारी 2000 कॉल्स हैं, at least 2000 calls phone call logs available रहेंगी, एप्पल जो है डिलीट नहीं करेगा। सो, जब 2000 कंप्लीट हो जाएंगी तब धीरे धीरे डिलीट होना शुरू हो जाएंगी। सो, ये जो चीज़ है एप्पल का, मुझे ये जो नया फीचर काफ़ी पसंद आया, because काफ़ी बार ऐसा होता है कि मुझे किसी अननोन नंबर से कॉल आती है और मैं उसे सेव करना भूल जाता हूँ और मुझे काफ़ी दिनों के बाद याद आता है कि मुझे वो नंबर सेव करना पड़ता था। तो उतनी देर को देखा तो वो नंबर क्लियर हो जाता था क्योंकि वो कुछ पर्टिकुलर कॉल लॉग्स ही सेव करके रखता था एप्पल का आईफोन। सो अब जो है हर आईफोन में आपको ये फीचर देखने को मिलेगा जो भी आईफोन iOS 17 के ऊपर अपडेटेड है। नेक्स्ट जो फीचर है वो हमारा है म्यूज़िक ऐप से रिगार्डिंग। जो कोई भी एप्पल म्यूज़िक यूज़ करता है, चाहे उसने आईट्यून्स से म्यूज़िक इंपोर्ट किया है, चाहे वो ऑनलाइन सुन रहा है, सो उसमें आपको एक नया क्रॉस फेड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल आप कोई सॉन्ग्स प्ले कर रहे हो और आपके सॉन्ग्स के साथ आपको, फॉर एग्जांपल आप कोई सॉन्ग स्किप करते हो तो वो जो सॉन्ग है एकदम बंद नहीं होगा, वो cross fade option, cross fade feature या क्रॉस फेड इफेक्ट देगा। काइंड ऑफ वो सॉन्ग जो है जैसे डीजे में सॉन्ग्स बजते बजते एक सॉन्ग बजते बजते दूसरा शुरू हो जाता है, सो इसी तरीके से एप्पल के आईफोन में भी सॉन्ग पिछला बंद नहीं होगा लेकिन दूसरा शुरू हो जाएगा, दोनों सॉन्ग्स मिक्स मिक्स होकर नेक्स्ट सॉन्ग की शुरुआत हो जाएगी। ये काफ़ी कमाल फीचर है, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करना। नेक्स्ट जो नए चेंजेस आए हैं वो ये हैं कि अब हम अपनी एप्पल आईडी को अपने फ़ोन नंबर से भी साइन इन कर सकते हैं और अपनी ईमेल एड्रेस से भी साइन इन कर सकते हैं। एप्पल आईडी के और कुछ खास फीचर्स हैं वो आगे आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। जैसे कि हमने अपनी ईमेल एड्रेस के ऊपर अपनी एप्पल आईडी क्रिएट की होती है, सो अगर हम ईमेल एड्रेस हमें याद नहीं है, काइंड ऑफ कभी कभी जो है काफ़ी लंबा राइट करना पड़ता है, तो आप अपने नंबर से भी साइन इन कर सकते हो और पासवर्ड एंटर कर सकते हो। ये जो फीचर है काफ़ी कमाल का है, मुझे पसंद आया। नेक्स्ट जो फीचर मैं आपको बताना चाहूँगा वो है हमारा full screenshot, full page screenshot के रिगार्डिंग। काफ़ी बार आपने जो है सफारी ब्राउज़र में फुल पेज स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश की है और जब आप स्क्रीनशॉट लेते हो तो आपका जो फ़ोन है वो उसको उस फुल पेज स्क्रीनशॉट को as a PDF save करता है अपने फाइल्स ऐप में। सो अब जो है आप iOS 17 में सेव टू फोटोज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो सेव टू फोटोज़ का ऑप्शन है। अब आपकी ये जो पीडीएफ नहीं सेव होगी फाइल्स ऐप में, अब आपकी फ़ोटोज़ सेव होगी। ये जो फीचर है अब आप डायरेक्टली इससे अपनी फ़ोटोज़ ऐप में इस लंबे से स्क्रीनशॉट को देख सकते हो। अभी आप चेकआउट कर सकते हो, डायरेक्टली आप फ़ोटोज़ ऐप में चेकआउट कर सकते हो अपने फुल पेज स्क्रीनशॉट को। लास्ट जो हमारा फीचर है वो सफारी ब्राउज़र के रिगार्डिंग है। आप जो है आप अपने सफारी ब्राउज़र के प्राइवेट टैब्स को लॉक कर सकते हो। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम जो है अपनी प्राइवेट ब्राउजिंग कर रहे होते हैं और हम ऐसे ही सफारी को रिसेंट्स में क्लियर करके छोड़ देते हैं। जब भी कोई सफारी ब्राउज़र ओपन करता है तो हमारा प्राइवेट टैब वो देख सकता है, चेकआउट कर सकता है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा प्राइवेट ब्राउज़र लॉक हो जाए तो हमें अपने फ़ोन के ऊपर पासवर्ड और फेस आईडी सेटअप करनी पड़ेगी। और पासवर्ड अब जो है इस बार प्राइवेट ब्राउजिंग ऑटोमेटिकली ऑन है। जब आप फेस आईडी वेरीफाई करोगे तो आप इनकोग्निटो टैब में प्राइवेट ब्राउजिंग कर सकते हो और वो लॉक रहेंगे। जब तक आप रिसेंट्स नहीं क्लियर कर देते वो दोबारा से लॉक नहीं होंगे, जो अगर आप एक बार अनलॉक कर लोगे। सो ये थे 5 ऐसे कूल ट्रिक्स iPhone 12 के लिए। iOS 17 में आपको कैसे लगे, just let me know in the comment section. This was the video. I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.